कवियों के कवी कहे जाने वाले शम्शेर बाहदूर सिंग का जन्व तीन जन्वरी 1911 को दहरादून में हुआ उनकी शिक्षा दिक्षा मुख्षत दहरादून और इलाबाद से हुई कवी कलाकार और पत्रकार रहे शम्शेर का जीवन और क्रतित्व कलाओं के बीच की दूरी को ही नहीं पाड़ता है बलकि भाशाओं की दूरी को भी कम करता है हिंदी और उर्दू को दो आप मानने वाले शम्शेर एक सफल गद्यकार भी रहे हैं यह शम्शेर का शताब्दी वर्ष है और शताब्दी वर्ष के उपलक्ष में शम्शेर के साहितिक अवदान और उनके रचनाकार व्यक्तित्व के विभिन पहर्मों पर चर्चा की जा रही है परन्तु उनके चित्रकार रूप की चर्चा प्राय कम ही हुई है आज हम अपने दर्शकों को चित्रकार शम्शेर और उनकी विशिस्ट चित्रकला शेलीक से परचित कराना चाहते हैं डॉक्टर रमन सिना जवाला नरुविश्विद्याले के भारती भाषा केंदर में पढ़ाते हैं संगीत, कला, फिल्म और चित्रकला में आपकी गहरी रूची है चित्रकार शम्शेर पर अभी हाली में उनकी पुस्ति का प्रकाशित हुई है और ये शम्शेर बहादूर सिंग पर एक नई पुस्ति भी लिख रहे हैं सबसे पहले तो हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि शम्शेर बहादूर सिंग के चित्रप्राय कम उपलग्द होते हैं आपको उनकी चित्रों को देखने का मौका कब और कैसे मिला 86 में मैं जब शम्शेर जी पर PhD का काम कर रहा था तो इसी सिलसिले में मैं उनसे मिलने के लिए सुरेन नगर रहा और मनसा ये थी कि मैं उनका एक इंटरभ्यू लूँ और जो मेरे सोध का एक हिस्सा के रूप में सामने आए जब मैं वहाँ पहुचा तो वहाँ आप सभी जानते हैं कि शम्शेर जी डॉक्टर रंजना अरगरे के साथ सुरेन नगर में रहते थे उस मकान में ही मैं ठहरा और वहाँ पर मैंने देखा कि उनके उनकी जो पेंटिंग्स हैं वह वहाँ पर हैं और मुझे जिग्यासा हुई कि मैं उनके पेंटिंग्स को देखूँ और देखने पर मुझे और जिग्यासा हुई कि अब तक तो हम लोग सिर्फ समसेर के बारे में सुनते आये थे कि उन्होंने कुछ चित्रकला का भी प्रसिक्षन लिया है और चित्र भी उन्होंने बनाये हैं लेकिन देखने का मौका किसी को नहीं मिला था तो वो उसको कटी बंधिये उन्हों परिवेस में बिना किसी साज संभार के वे पेंटिंग की दुर्दसा दिखाई पड़ी तो मैंने और रंजना जी ने मिलके बाजार से बहुत सारे कागज और माउंट करने के लिए कुछ कूट के तक्ते खरीद के लाया और हम लोगों ने उसको दोनों मिलके उसको एक प्रकार से कह लिए कि माउंट किया और फिर बात यह बढ़ी कि क्यों ना संसेर जी के प्रेंटिंग से और लोगों का परिचाय कराएं और इसी सिलसले में हुआ कि आप इस पर लिखें तो मैंने कहा कि इस पर शिर्षक भी नहीं दिये हुएं तो मैंने संसेर जी से आग्रह किया कि आप कृपिया इन पेंटिंग्स का इन चित्र को आप शिर्षक दें जिससे कि मैं लेक में इसका बेवरा दे सकूं तो संसेर जी ने मेरे आग्रह पर बड़ी ही प्यार से उन्होंने उन सभी पेंटिंग्स पर सिर्षक दिये और फिर उस सिर्षक देने के बाद मैंने उस पर लेक लिखा और वो लेक उस समय साफेक्ष का जब विसेसांग का आया संसेर विसेसांग उसमें छपा और फिर शमसेर जी का क्या योगडान रहा है? चितरकार थे, सादा चरण वकील और वर्दा चरण वकील दो बंधु थे, दो भाई थे, इन दोनों ने एक प्रकार शे बंगाल की ही मान्यताओं को फैखलाने के लिए प्रसारित करने के लिए दिल्ली में उन्होंने ये सकूल खोला था, उस सकूल में ही शमशیर आये और उन उन्हें कहा कि अच्छा तुम्हे बना के दिखाओ रेखांकन तो और रेखांकन जो नगोन ने बनाया जो उक्मील साहब उसको देखえ बहुत प्रभावित हुए और उने का ठीक है तुम मेरे स्कूल में दाखला ले लो और दाखला लेने के बाद उन्होंने वहाँ पर बजाबते प्रसिक्षन लिया पेशेवर चित्रकार के तोड़ पर वो प्रतिष्ठित होना चाहते थे बाद में जीवन की स्थितियां कुछ एसी रहीं कि वे उसको आगे नहीं बढ़ा पाए क्यूंकि आप जानते हैं कि चित्रकला में माध्यम की बड़ी अहम भूमिका होती है उसमें कागज, रंग और यह बहुत महंगा आपके पास अगर कागज हो तो आप कविता तो लिख लेंगे अगर आपके पास पेंसिल हो कविता लिख लेंगे, लेकिन चित्र के लिए रंग चाहिए उन्होंने किस तरह के चित्र बनाए या उनकी शैली क्या रही, उसमें क्या-क्या विविदता है, उसके बारे में भी ज़रा आप विस्तार से हमें बताएं और मैं चाहूंगी कि उनकी पेंटिंग अगर आपके पार्स हो तो उनको दिखाते हुवे भी हमारे दर्शकों को जड़ा अवगत कराएं आप उनके कई दोर हैं पेंटिंग्स के जी सुरवाती दोर जो है जब उकील बंधूं से प्रक्रिक्शन ले रहे थे तो वो बंगाल स्कूल से प्रभावित हैं तो आरंभिक जो चित्र हैं वो आप देखेंगे कि वो बंगाल स्कूल से प्रभावित रहे हैं जैसे यह जो तीन चित्र आप देख रहे हैं इसमें सबसे जो बाएं तरफ है बाईं तरफ जो चित्र है वो उसका शिर्शक है नाक नक्स अब बीच में जो चित्र है उसका शिर्शक है भक्कु और जो कि बंगाल कला भारतिय कला का प्रगीत है लिरीक है तो एक लिरीकल आप दिखा टेंडेंसी एक प्रगीतात्मत प्रविर्ति आपको बंगाल इसकूल की चित्र कला में दिखाई पड़ेगी यह एक आश्चरिक का भी विसाय हो सकता है कि शमसेर के एक भी चित्र पौरानिक वि से हावी हैं तो ये बंगाल इसकूल से उन्होंने वही ग्रहन किया जो मूलता इनकी समवेदन सीलता के अनुकूल था और समशेर अपनी चित्रकला और कविता दोनों में ही आरंब से ही परयोगवादी रहें विसेश कर आप आएंगे कि समशेर के अधिकांस चित्र का जो काल ह है रचना काल है वह आप आएंगे कि वही काल है जिस काल में भारत में स्वचंदतावाद और यथार्थवाद के बीच संघर्ष चल रहा था अट 1935 से लेके वावन तक का काल इसी आवधी में शमसेर ने सरवाधिक चित्र बनाए और आप आएंगे कि यह जो आवधी है यह अवधी पुरे अखिल भारतिय अस्तर पर चाहे वो चित्रकला हो या साहित्ते हो सब में रोमेंटिसिजम और रियलेजम के बीच में एक प्रकार का संघर्ष दिखाई पड़ता है और वहीं संघर्ष शमशेर के चित्रों में भी दिखाई पड़ता यह आश्चर कभी से न हुसेन बाकरे इन लोगों ने मिलकर एक संघठन स्थापित किया जो बंगाली स्कूल की मान्यताओं के विरोध में जाता था ऐसा कहा जाता है और कई स्राइटकारों की मुखाकरतियां भी उनों ने बनाई है तो संग्शित में हमें उनको उनकी जो नई चित शैली है उसके बारे में जराब बताएं जैसा मैं कह रहा था कि वो जो पूरा काल है जब पैक का काल है प्रोग्रेसिव आटिस ग्रूप का काल है उसी काल में शमसेर के यहां भी विच्छिप्त कवी और पागल कलाकार यह जो दो चितर आप सामने देख रहे हैं यह उसी दोर में बनाए इन दोनों की मुखाकृति आप देखें एक डर और एक अजीब सा आतंक और एक विच्छिप्तता का माहौल को शम्शेर ने रिखाओं के सहरे से चेहरे की लकीरों के सहरे से पकड़ने की कोशिश किये और यह बंगाली स्कूल से बिलकुल ही आपको अलग दिखाई पड़त यह दोनों ही पागल कलाकार और इच्छिप्त कभी की एक समाशास्त्रिय व्याख्या संभव है कि जब आप आएंगे कि अथार्थवादी प्रवर्तियां हावी हो रहे थी अब प्रोग्रेसिव आटिस्ट ग्रूप के कलाकार उस मनुभावनाओं को उस मनुभृति को प्रोग्रेसिव पारे थे नाकाम हो रहे थे उस नाकामी से उबरने के लिए एक अलग किसम की मुहावरे की ज़र्वत थी और वही वक्त है जब शंशेर ने भी विछिप्त कभी और पागल कलाकार में उस समवेदना को एक दूसरे मुहावरे से पकड़ने की कोसिस की है नी स्कूल की मुख प्रवर्ति थी उससे उबरने की कोशिश थी प्रभाववाद प्रभाववादी चित्रे इनके दो मुझे मिल पाये हैं एक तो यह जो जूसी में गंगा के किनारे एक तत्थि पहलक ए और एक दूसरा आइने में शंशेर इन चित्रों को देखे कि इंप्रे अगर मुझे नहीं दिखाए पड़ता तब हम उसके बटन को चित्रित नहीं करेंगे उसका एक आभासिय परती बिम्भी हमारी चेतना पर अवतरीत होता है और प्रभावादी कलाकार यह चाहते थे कि उस आभासिय परती रूप को ही अपने चित्रकला में ले आए समसेर प कलाकार के तौर पर वो सामने आते हैं फिर आगे चलकर वो एक्सप्रेशनिस्टिक जो पेंटिंग से उसको भी वो बरतते हैं एक्सप्रेशनिजम कला का एक ऐसा अंदोलन है जो यथार्थ को विरूपित करके अपने समय और अपनी समवेधना को पकड़ने की कोशिश करता है वे यथार्थ का हू बहू मैमेसिस या इमिटेशन नहीं करते अनुकरण नहीं करते बलकि चेहर्वे या माहौल को पूरे विकृत करके उस विकृति के माध्यम से यथार्थ को पकड़ना चाहते हैं यह आप देखी कभी बेंजनाबादी चित्र है इसमें व्यक्ति के ज यह देखे एक जैसे यह चित्र है एक्सप्रेशनिस्टिक अभी बेंजनाबादी यह देखे अभी बेंजनाबादी का लाकार जो समय और काल की अउधारना है उसके कई डाइमेंशन को गड़ मड़ कर देते थे और उस एक पिकासो के यहां देखिए कि चेहरे में दो नाग तीन नाग दिखाई पड़ेंगे यानि प्रोफाइल में नाग ऐसे दिख रहा है किनारे से दूसरी तरफ आँख कई दिख रहे हैं यानि एक ही व्यक्ति में कई डाइमेंशन को जक्स्टापोज कर दिया जाता है उस टेक्निक को शमशेर भी बरतते हैं इस चित्र में बहुत तेजी से बढ़ते हैं जिस तरह अपने कविताओं में भी आपने बात की की कविताओं में भी अमूर्थता की और बढ़ते हैं और वही अमूर्थता वही अपने चित्रों में भी अच्छा ये बदाईए कि कवी शमशेर और चित्र का शमशेर में क्या कोई आप साम मानता है कि दोनों ही परयोगवादी हैं, एक्सपरिमेंट करते हैं, परयोग करते हैं, जैसा मैंने कहा कि बंगाल इसकूल से आरंब करके वो रुकते नहीं, ठहरते नहीं, बल्कि वो निरंतर उसमें अपने कला माध्यम से और समवेदन सीलता से वो परयोग करते हैं, जिस तर कि जो हैं संसे के वा मूलता है इस रोप में हैं कि जैसा कि यूरोप में तक हुआ वेकलाकार्य ऐसा मानते थे कि जो यठाकरण अनुकरन है वह अनुकरन यथार्त का सिर्फ बाहरी जो परिवेस है उसको पकड़ता है लेकिन जो उसका अंदरूनी परिवेस है जो उसकी भावदसा है जो उसकी मनोदसा है उस मनोदसा और भावदसा को नहीं पकड़ पाता यह अब्स्ट्रेक्ट पेंटिंग की सुरुवा पकड़ना चाहते थे तब उन्होंने अमूर्थ कला की रहा पकड़ी कई बार ये जो चिटरकार रूप है समशेर का ऐसा कहा जाता है कि शमशेर का पहला प्यार चितरकला रही लेकिन मुक्तिबोद ने कहीं लिखा है कि उन्हों ने जो है अपने चितरकार को पद्रुचूत क करके कवी को स्थापित किया क्या आप इसे मानते हैं उनकी कवीतों में क्या ऐसा नहीं दिखाई देता है मुक्तिबोद की बात एक हद तक ही सही है वो उन्होंने इस अंदर में बात कही है कि जो कवी भी भिम्ब का इस्तेमाल करता है इमेज का इस्तेमाल करता है और अगर ले जो बिंब को पकरता है, बिंब की रचना करता है, वो रंग और रेखाओं के माध्यम से, तो रंग और रेखाओं की भूमी का चुकि अलग है, और आप आएंगे कि शब्द की भूमी का अलग है, शब्द आपकी इंद्रियों पर अलग धंग से प्रभाव करता है, और उसी प एक भाव दसा को रिखांकित करती हैं, एक मना हिस्थिती की और संकेत करती हैं, वो किसी ऐसे जैसे कि ये है, इसमें इस संसार में, इस ब्रम्भांड में दिखाई पढने वाले किसी भी अथार्थ का या प्रतिक रूपात्मक्चित्रन नहीं है, ना तो इसका वो रिप्रेज जो मनुस्य के एक खास दसा को इस ब्रम्भान में होने के खास अनुभूती को रिखांकित करता है, एक खास अनुभूती को पकड़ता है, अब दूसरे भी चित्रों में देखे, इस चित्र का शंशेर ने शिरसक दिया है स्रोता और दर्शक, और दूसरा जो चित्र है, यह सकुंतला के परी लोग में अब आप देखें कि इन दोनों चित्रों में न तो सकुंतला का परी लोग का कोई वाय रिखांकन आपको दिखाई पड़ेगा और नहीं आपको स्रोता और दर्सक नहीं दिखाई पड़ रहे हैं लेकिन स्रोता और दर्सक की इस्थिती को समसेर इन उनकी एक कविता है, लगता है कि उनका चित्रकार मन उसमें दिखाई देता है, हमारी स्कूल में बच्चे भी उस कविता को पढ़ते हैं, प्रात नवथा, बहुत नेला, शंक जैसे, भोर का नवराक से लीपा हुआ, चोका अभी गीला पढ़ा है, यहां देखे एक तरह से श शंशेर के अलावा हमारे यहां, और भी ऐसे कभी हुए हैं, जो चित्रकार भी हुए हैं, जैसे स्वयम महादेवी चित्रकार थी, उनकी एक पुस्तक में चित्रों और कविताएं दोनों हैं, क्या शंशेर ने भी अपनी कविताओं की पुस्तकों में चित्रों का उपियों किया है कहीं शमसेर उस प्रकार के चित्रकार नहीं है जिस प्रकार के महादेव वर्मा या जगदिस गुप्त या तेजी ग्रोवर यह एक प्रोफेशनल एक पेशेवर चित्रकार और इसलिए शमसेर के चित्रों में उनकी कविता को ढूनना बेकार होगा बजाय यह ज्यादा सही होगा कि समसेर के चित्रों को उस दोर के जो दूसरे चित्रकार हैं उन चित्रकारों के समक्ष रखकर उनको देखा जाए यह ज्यादा अच्छा होगा कि शमसेर को हम उस दोर के दूसरे चित्रकार हैं उन चित्र आंदोलनों और चित्रकारों को सामने रखकर उन पर बात करें नकी कविताओं के पर रखकर बात करें अब जैसे कि देखे समसेर ने बहुत सारे सूरीलिस्ट कविताइभी लिखी है और सूरीलिस्ट पेंटिंग भी बनाई है अतियत हार्थवाद भी एक कलान दोलन रहा फ्रांस में और वे एक प्रकार से अधिकान सूरीलिस्ट जो पेंटर्स थे वो फ्राइट से परभावित अफ्राइट के साइको अनिलिसिस का साहरा लेते वे उनका नारा यह था कि चेतन और अवचेतन के बीच को जो दिवार है उसको गिरादे और उस दिवार को गिराने से ताथ पर उनका यह था कि चेतन जो कि बाहर में जैसा कोई भी व्यक्ति दिखलाई पड़ता है उसके उस बाहर उपाकार को पकड़ने के बजाए अच्छा यह होगा कि उसके आंतरिक लोग को उसके अवचेतन को पकड़ें अब यह देखें दंत पंक्तियां जो हैं वह गाल के बीचों बीच हैं दिखाई पड़ रही हैं जहां दांत होना चाहिए वहां ना होके ऊपर दिख रहा है दूसरा आप देखें पिंजडे में बंद तोतारानी यह एक किस्त्री का एक कहले जे कि इसको एक नारिवादी विम यहादी ड्रामे को पकड़ा गया है जहां पर उसरी की मनोभावना उस पिंजडे में बंद तोतारानी का जो चित्र है उन डोनों में एक अस्तर पर समवाद चल रहा है जैसे दोनों की मनहस्थित्यां एक हैं जिसे उसकी भी मनुदसा, इस संसार में वैसे ही है जिसे पिंगले में बंढ उस तो तरानी का उक्वाल दू पक्षी है और उसको आजादी नहीं है उसी प्रकार इस्तip ही जिवन इस कहने है जिसको पेट्रियार्की कहा गया है पित्री सत्ता में एक नारी की नियती को सम्शेर ने इस सुर्यल मुहावरे में पकड़ने की कोशिश किये इसी प्रकार आप वे मुखांकन जिसको कहा गया है फेस मैपिंग फेस मैपिंग के भी एक अनोखे चित्रकार है शंशेर ने ऐसी चित्र भी भी बनाए हैं जिसको आप व्यक्तिचित्र कह सकते हैं मानो मुक्छित्र फिर कुछ जागरू कुछ जाने पहचाने व्यक्तिओं के भी उन्होंसे पोρ्डेट बनाए है और कुछ सेल। पोर्डेट बनाए इसलिए उनके मुखांग्कन की तीन हैं उपरन्यास जीवनी और आत्म जीवनी की जिसमें कि यथार्थ और कल्पना का एक मिस्रन दिखाई पड़ता है और उस मिस्रन के भिन अनुपात होते हैं उसी प्रकार आप आएंगे कि पोट्रेचर और सेल्फ पोट्रेट और एक सामान मानव मुख्चितर कह लेजे इन त इसका सिर्शक है मैडम हेर डू को पकड़ा गया है किस तरह से केस विन्यास जो इस तरी का है उसकेस विन्यास और इस तरी का मुखांकन बस कुछी स्टोक में शम्शेर ने उस पूरी मनुदसा को पकड़ लिया इसी परकार यह चित्र देखिए यह देखिए ये कुछ साहित्यकारों के चित्र हैं, कुछ खास उनके जमाने के इलाहबाद के अधिकान्स चित्र जो वड़ोड़ने बनाये हैं जिसमें भैरो परसाद गुप्त जो इलाहबाद के एक बहुत ही केंद्रिये चरित्र हुआ करते थे और कहानी पत्रिका निकालने की वजह से नहीं, बलकि वहां की साहित्तिक जुनिया में इनकी एक यहमियत थी नरेश मेहता, जो संसेर जी के गहरे मित्र भी रहे, रंजनार गड़े, उपेंडरनात यश्क यह सभी चित्र में आप देखिए कि संसेर की टेकनिक यह है, उस व्यक्ति का जो आंतरिक जीवन है, उसको एक आगर करें मुखाक्रतियों के माधियम से उन्होंने व्यक्ति के आंतरिक जीवन को व्यक्त गया संसेर, यह संसेर की खूबी रही है, बहुत बड़ी और आपने शमशेर की पूरी कला यात्रा के बारे में हमें बताया, और कि शमशेर किस-किस तरह की चित्रकार रहे हैं, और उनक पर किन-किन कलाओं का प्रभाव रहा है, उन्होंने खास तोर से रिखांकन जादा किया है, अच्छे यह बताईए अंत में कि शमशेर की तो आ क्या ऐसा हो सकता है कि कोई आदमी खराब आर्थी किस सती में भी चित्रकार रह सकता है शमशेर की तर है जो पहली बात आपने कहीं कि समसेर कि सेल पोट्रेट उनके आत्म चित्र कि संख्या 12-13 के आसपास है आप देखिए कि समसेर अपने को किस रूप में देखते हैं और एक बहुत ही गौर करने लाइक बात है कि समसेर अपने को जिस रूप में देखते हैं वह अपने इमेज को चंकाना नहीं चाहते हैं, बहुत सारे लोग self portrait बनाते वे हैं, अपने आत्मभिम को प्रक्षेपित करते हैं, वो ऐसा दिखलाना चाहते हैं देखे मुझे में क्या खूबिया है, संसेर ऐसा नहीं करते समसेर अपने निरिहता और अपने गुम शुदगी को जैसे कि अभिव्यक्त करना चाहते हैं उस सभी ही प्रिंटिंग में आप देखिए कि सेलफ पोट्रेट में समसेर किस रूप में सामने आते हैं कर एक बहुत बड़े कलाकार की पहचान है कि वह अपने माध्यम को अपने बिम्बों का चमकाने का एक जरिया नहीं मानता बल्कि वह अपने को समझना चाहता है उसके लिए कला खुद को सेलफ डिसकवरी है खुद का मन्थन आत्मा लोचन का माध्यम समझता है और शम्शेर के सेलफ पोट्रेट इस बात की गवाही देते हैं कि किस प्रकार एक बड़ा कलाकार अपने व्यक्तित्व के सहारे अपने आत्म की खोज करता है हाँ शम्शेर के चित्रों के माध्यम से हम शम्शेर के व्यक्तितों को समझ सकते हैं सम्षेर ने बहुत सारे सिल्क पोटरेट के साथ साथ इसको स्टिल लाइफ कहा जाता है नििश्चल जीवन उन्होंने भी बनाया है अब यह देखिये अलाहबाद के घर के जो स्टिल लाइफ है उस स्टिल लाइफ के कई पक्ष उन्होंने सामने रखे और पस्च्ма से ही यह क इतने धंग से इसको बढ़ता है जहां पस्चिम के कलाकार अपनी भावगोलिक इस्थित्यों के अनुरूप लॉबस्टर और दूसरी चीजों को चित्रित करते थे शमसेर के यहां आपको दिखाई पड़ता है कि दसहरी आम प्याज इन सब चीजों का चित्रन हुआ है और ज कि यह जो है लेंडिस्केप इस लेंडिस्केप को शमसेर ने उसके साधारानत्यों को पकड़ने की कोसिस किये इसमें को उन्होंने बहुत ही गरिमापूर्ण और बहुत ही जिसको कहा गया कि महाकाब ब्यात्मक मुचाई नहीं दी है लेकिन इसका सौंदर इसमें जीने वा लेकिन शमसेर के गहरे मित्र थे और उन्होंने तिलोचन के काभी संग्रा का बुक कवर डिजाइन कि अच्छा इस दो तरह के डिजाइन मिलते हैं एक यह और दूसरा यह मुक्ति के स्वर्ण तो शमसेर के बहुत ही घनिस्ट मित्र रहे हैं क्या आपने धर्ति का पद पर अब अब दिजाइन के बहुत बहुत धनेवाद रमन जी आपने चित्रकला को शमशेर के बारे में हमारे दर्शकों को इतनी विस्तित जानकारी दी और साथ ही यह भी बटाया कि किस तरह शमशेर ने आर्थिक अभाव में रहते हुए भी अपनी चित्रकला को जीवित रख रहे तो जाहां चाह है वहां रहा है आर्थिक इस्तितिया आड़े नहीं आती है अगर मनुश्य सोच लें हमारे बच्चे अगर सोच लें कि अपनी उसका ला को आगे बढ़ाना है तो शमशेर उनके लिए प्रेणा किश्रोत हो सकते हैं इस्टूडियो में आने के लिए आ आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि अखर आपका बक्तार क्षबवारे सी फिर्गी नहीं काईक Chapman है है अखिप लेखkapयाल है ऍरिट को है «मार्पल्स saffрыв का श्रुन है tutव द dart